सब्सक्राइब की बटन को जरू दबा दे जिसे आपको आने में चलिए इस वीडियो की सुरुवात करते हैं पहला प्रसन क्या है देखते हैं आपके गडित के असाइमिन में तो देखे पहला प्रसन है निन में लिखी तालिका में 35 सहरों की साख्षरता दर प्रतीसत के आकड़े दिये गए हैं इन आकड़ों का माध्य ग्याद कीजिए बोला गया है क्या निकालने के लिए बोला गया है माध्य ग्याद कीजिए इन आकड़ों का तो सिंपास है लिख लेंगे उत्तर डार के हल डार के इस प्रकार से पहले टेबल बना लेंगे सबसे पहले लिख लेंगे साख्छरतादर इसको लिख लेंगे उसके बाद सहरों की स Fx निकाल लेंगे, Fx मतलब इन दोनों का क्या करेंगे, गुड़ा करके यहां से करेंगे, तीस प्रकार ये टेबल बना लेंगे, अब टेबल बनाने के बाद, next point में इसे आजएंगे, next paragraph में ये लिखेंगे, Fx upon F, तो इस फर्मूला में इसमें रख देंगे point को, और इसे solve कर लेंगे, तो इस प्रकार उत्तर आजएगा, साक्षर्ता दर के माध्या 69.42 प्रतिसत है, निसकर्स भी लिख लेंगे आप, 3 point निसकर्स, ये हो जाएगा इसका answer, अब आते हैं question number 2 में, question number 2 क्या बोलगया है, नीचे दिये गए प्रेक्षणों को आउसत, प्रेक्षणों का आउसत 36 है, x अज्याद प्रेक्षण ग्याद कीजिए, क्या बोलगया है, नीचे दिये के सभी संख्या का आउसत कितना है, 36 है, इसमें से ये x कमान ग्याद करन लिख लेंगे अच्छे से step wise लास्ट में आजाएगा एक्स कमान 35 ओके यहां पर एक्स लिख लेंगे या एप डालेंगे यहां पर आजाएगे कितना 35 यह हो जाएगा इसका answer सभी step को आप अच्छे से लिख लेंगे यह होजाएगा आपके question 2 का answer अब आते हैं question number 3 में, question number 3 में क्या बोला गया है, आरोही क्रम में आकड़े दिये गया है, इन सभी आकड़ों के जोड दिया गया है और इनका मध्धी का 18 है, तो इसमें P और Q का मान ग्याद कीजे बोला गया है, क्या बोला गया है, इसमें P और Q का मान ग्याद करने के लिए ब अधीका का चौथा पद है अब P का मान कितना हो जाएगा 17 तो इस प्रकार सभी को लिख लेंगे अब इस टेप वाइस एक एक इस टेप करके अच्छे से लिख लेंगे उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ में यह आजागा इसको लिख लेंगे फार्मूला पर यहां मान प्रकार दी गई है उचाई दी गई है इन आकणों का माध्धी का ज्याद कीजिए उचाई दी गई है लड़कियों की संख्या दी गई है इनका क्या निकालना है माध्धी का ज्याद कीजिए सिंपल सा है हल डाल के लिख लेंगे इस प्रकार पहले टेबल बना लेंगे इस के बाद next point में next paragraph में यह आ जागा यहाँ पर माधिका फार्मूला है यहाँ पर सभी कमान रख देंगे सभी कमान रखने पर यह सभी को आप अच्छे से लिख लेंगी यह हो जाएगा इसका answer लगभग आधी लड़कियों की उचाई 150.55 cm से कम है इन सभी को लिख लेंगे यह ह पमें निनम आकडों का बहूला ज्यात किजे बोल रहे हैं,, वर्ग दिया है और आवरित्फि दिए इनका क्या निकालना है Jewelight ग्यात करने के लिए बोल लगा बरता f1 16 हो जाएगा और बहुलक वर्ग से ठीक पहले की पारंबरता f0 हो जाएगा 10, f2 हो जाएगा 12 और h हो जाएगा 10 अब क्या है बहुलक का फार्मूला यह होता है फार्मूला लिख लेंगे आप सुत्र बहुलक का अब देखे एल प्लस अंडर ब्रेकेट में f1-f0 अपन 2f f1-f0-f2 ब्रेकेट बन और इंटू h हो जाएगा तो यहाँ पर उस फार्मूले में सभी को मान रखने पर सुत्र मीन मानों को रखने पर तिये आजागा सुत्र मीन का मान रखेंगे फिर इसको सॉल करेंगे इस टेपाइस लास्ट म का असाइमेंट हो गया कंप्लीट और अन्य सब्जेक्ट का असाइमेंट देखने के लिए आप सीधे मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं और वीडियो अच्छा लगात लाइक सब्सक्राइब और अपने दोस्तों में सेर करना ना भूले थैंक्यू सो मज करीपाइस